Good morning friends and welcome to studygram portal मैं हूँ शाम और आज की इस वीडियो में हम लोग 22 जनवरी 2022 के जितने भी important current affairs बन सकते हैं उनको हम लोग पहले one-liner के रूप में देखेंगे फिर उसके बाद उसको quich के रूप में देखेंगे तो आएए देखते हैं पहला one-liner current affairs ICC की तरफ से बिस्ट की स्रेष्ट वंडे महिला team में मिताली राज एंग जूलन गोश्वामी को जगह दी गई है और तृपूरा, मडिपूर और मेगालय का अस्थापना दिवस 21 जनवरी को मना जाता है यानि 21 जन्वरी को तिरपुरा मड़िपूर मेगालेखा स्थापना दिवस मना जाता है इजराइल ने तीन अत्याधुनिक पंडुबियों की खरीत के लिए जर्मनी के साथ 20 जन्वरी दो हजर पाईस को जितने अरब डालर का रक्षा साउदा किया है वो है 3.4 अरब डालर प्रतिवर्स 19 जन्वरी को राश्टी आपदा प्रतक्रियाबल यानि NDRF का अस्थापना दिवस मनाया जाता है ICC की तरफ से चुनी गई बेश्ट की टेस्ट एकादस टीम में जिन दो खिलाडियों को जगह मिली हैं तीन खिलाडियों को वो हैं रोहिश सर्मा, आर आश्विन और रिशापत मानिंग कंसल्ट पॉलिटिकल इंटिलिजेंस की बिश्व की तेरह नेताओं की सूची में जिसे लोगपरी नेताओं में प्रसम अस्थान प्राप हुआ है, वो हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इनको 71% रेटिंग के साथ पहला अस्थान मिला हुआ है और मारीसस की सरकार ने मेट्रो एक्स्प्रेस परियोजना में भारत के समर्थन के लेकर एक स्टेशन का नाम महात्मा गांधी के नाम पे रखने की घोशड़ा की है तो ये रहे आज के वन नाइनर कंटरफेस, अब हम लोग इसको क्विश के रुप में देखते हैं तो क्विश के वन में पहला क्विशन है, ICC की तरफ से चुनी गई बिश्व की टेश्ट एक आदस में निम्न में से किन भारती खिलाडियों को जगह मिली है तो वो हैं, आपसन ए, रोहिस सर्मा, आर, आस्विन और रिसब पन, भारत के तीन खिलाडियों को जगह मिली हुई है और मेंस टेश्ट टीम आप दे इयर 2021 का एलान कर दिया गया है ICC की तरफ से और ICC की तरफ से बेस्ट टेस्टीम में भारत के तीन खिलाडियों को जोगह मिली हुआ है पाकिस्तान के भी तीन खिलाडी सामिल है और न्यूजियलेंड के दो खिलाडी उपर मौका मिला हुआ है और आईए देखते हैं अगला क्वेशन मानिंग कंसल्ट पॉलिटकल इंटिलिजन्स की बिश्ट की तेरह नेताओं की सूची में किसे लोगप्री नेताओं में प्रतम अस्थान प्राप्त हुआ है तो यह है आप संडी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी आई देखते हैं डीटेल में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी दुनिया के सबसे लोगप्री नेता हैं पसंदीदा नेताओं की सूची में करीब 71% रेटिंग के साथ उनका नाम सबसे उपर है मानिंग कंसल्ट पॉलिटकल इंटिलिजन्स की बिश्ट की 13 नेताओं की रहेएं थर्ड कौश्टन है मारिसत सरकार ने मेठ्रो पर यक्स्प्रेस परियूजनां में भारत के समर्थण के लेकर एक इश्टेशन का नाम निम्न मेंvern में से किसके नाम पर रखने की घोसडा की है तो हैं महातमा गांधी यानि मारिसत सरकार ने एक Metro Express परियोजना में भारत के समर्थन को लेकर एक इस्टेशन का नाम महात्मा गांधी के नाम पर रखने की घोसड़ाकी है फोर्थ कॉश्चन है किस देश की नेशनलिस्ट पार्टी के नेता मेटा रोबर्टा मेटा सोला को यूरोपी संग की संसत का अध्यक चुना गया है तो यह है आपसन ए माल्टा द्वीपी देश माल्टा की नेशनलिस्ट पार्टी की नेता रोबर्टा मेट्सोला को यूरोपी संग की संसत का अध्यक चुना गया है और मेट्सोला पिछले सब्ता सोसलिस्ट नेता डेविड ससौली के निजन के बाद धाई साल के कारिकाल के लिए पदभार को ग्रहल कि है और वह यह पद इस पद पर निर्वाचीत होने वारी तीसरी महिला है और यूरोपी पालियमेंट की सबसे कम उम्र की अध्यक्ष भी है आई सी सी की तरफ से बिस्व की स्रेष्ट वंडे महिला क्रिकेट टीम में किन दो भारती लाडियों को जगह दी गई है तो इसका आ वह हैं मिताली राज और जूलन को श्वामी चैने से स्ट्रीपूरा मड़िपूर और मेगाले का अस्थापना दिवस निम्न में से किस दिन मना जाता है तो यह 21 जनवरी प्रतिक वर्स 21 जनवरी को तिपरा मड़िपूर और मेगाले को 21 जनवरी 1972 को पूर्ण राज का दरज दिया गया था और नगालेंड को एक दिसंबर 1963 को राज का दर्जा दिया गया था इस्राइल ने तीन अत्याधुनिक पंडवियों की खरीद के लिए जर्मनी के साथ 20 जनवरी 2025 को कितने अरब डालर का रच्छा साउधा किया है तो यह है आपसंद सी 3.4 अरब डालर इस्रा यह जान का इस्राइली रच्छा मंत्राले के वरिश अत्यकारियों ने लिए है यह आठमा और अंतिम कोश्चन प्रतिवर्स किस्तारी को राष्टी आपदा प्रत्क्रियाबल यानि एंडी आरेफ का अस्थापना दियुस मना जाता है तो यह प्रतिवर्स 19 जनवरी को मना अतनियम के तह 6 बटालियनों के साथ की गई थी और वर्तमान में अंडी आरेफ में कुल 12 बटालियन है जिसमें बीस एफ और सी आर पीफ के 3-3 CISF, SSB और ITBP के दो दो बटालियन है इसकी प्रतिव बटालियन में 1149 से है तो फ्रेंट्स यह रहे आज के आज के लिए बस इतना है वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंट्स कैसा लगा आपको यह वीडियो अगर वाकई में आपको वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर अवश्य करें और अगर कोई कमी रह गई है या कोई डाउट हो तो कमेंट चरूर करें वीडियो को लाइक करना वज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें जिससे की मेरा मोटिवेशन बना रहे आप